दोस्तो आजकी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ऐसी तीन प्रकार की अवरतों के बारे में या पिर ऐसी तीन प्रकार की लड़कियों के बारे में जिनको पटाना जिनको इंप्रेस करना एकदम दोस्तो आसान होता है और कोई भी पूरुष या पिर कोई भी लड़का आप भी दोस्तो ऐसी गर्ल्स को चुटकियों में पटा सकते हो या फिर पटा सकता है तो दोस्तो अगर आपको जानना है ना कि कौनसी है वह तीन प्रकार की अवरत है जिनको पटाना एकदम दोस्तो आसान होता है तो आज का विडियो आप दोस्तो पूरा देखे क् सबसे पहले प्रकार की दोस्तों जो ओरत है या फिर सबसे पहले प्रकार की जो लड़की है और जो कॉनसी है कि एसी ओरत या पीर ऐसी लड़की जो दिकने में एवरेज जी हां दोस्तो क्या बला मैंने ऐसी अवरत ये फिर ऐसी लड़की जो दिखने में एवरेज है दोस्तो इसका मतलब क्या है कि आपने आपके जिंदगी में अकसर ऐसी गर्ल्स को भी देखा होगा जो ना दिखने में एकदम अच्ची होती है और ना ही एकदम बेकार होती है यानि कि वो दिखने में ठीक ठाक होती है दोस्तो एक्चुली प्राबलम क्या होता है कि सभी पूर्शों को ऐसा लगता है कि उनसे जो अवरत पटेना वो दिखने में एकदम सुन्दर हो और दिखने में एकदम beautiful लो तो दोस्तो इसलिए ऐसी ठीक ठाक दिखने वाली girls के उपर ज्यादातर पूर्षों की नजर बिल्कुल भी दोस्तो नहीं जाती और इसलिए दोस्तो ऐसी girls को भी लगता है कि कोई भी पूरुष आकर, कोई भी लड़का आकर उनको भी पटाने की कोशिश करे यह दोस्तो सबसे पहले प्रकार की girl से पिर सबसे पहले प्रकार की आवरत होती है दूसरे प्रकार की दोस्तो जो आवरत है या पिर दूसरे प्रकार की जो लड़की है और दोस्तो कौनसी है कि ऐसी आवरत या पिर ऐसी लड़की जो अपने पती से या पिर अपने प्रेमी से असंतुष्ट है जिहां दोस्तों क्या वला मैंने ऐसी अवरत या पिर ऐसी लड़की जो अपने पती से या पिर जो अपने प्रेमी से असंतुष्ट है दोस्तों इसका मतलब क्या है कि अगर किसी भी अवरत के जिंदगी में कोई पूरुष है और पूरुष उस अवरत को पूरी तरह से संतुष्ट बिल्कुल भी नहीं कर पाता तो ऐसी भी अवरत को लगता है कि कोई भी पूरुष आकर उसको सभी परकार की खुशिया दे यानि कि कोई भी पूरुष आकर उसको भी पटाने की कोशिश करे तीसरे परकार कि दोस्तो जो लड़की है और दोस्तो कोन सी है कि छोटी उम्र की अवरत जी हां दोस्तो दोस्तो इसका मतलब क्या है कि जीस अवरत की उमर या पिर जीस गर्ल की उमर छोटी होती है तो ऐसी अवरत को भी पटाना एकदम दोस्तो आसान होता है इसका दोस्तो कारण क्या है कि छोटी उम्र होने की वज़े से उसके अंदर ज्यादा समझदारी बिल्कुल भी नहीं होती और इसलिए दोस्तो ऐसी अवरत के सामने या पिर ऐसी गरल के सामने अगर कोई भी पूरुष या पिर अगर कोई भी लड़का थोड़ी से भी शाइनिंग दिखाता है ना तो ऐसी अवरते पिर ऐसी लड़की उससे चुटकियों में पड़ जाती है तोस्तो बस अचकी इस वीडियो में इतना ही I hope जो मैंने आपको बताया हो आपको सब कुस समझ आया होगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद